भगवान शंकर को कोई भी पुष्प चढ़ा सकते हैं, एक केतकी का पुष्प नहीं चढ़ा सकते। जय श्री राधे। आप सभी को सादर वंदन। मैं आचार्य विपिन शास्त्री, हिंदू रीति रिवाज में आप सभी का स्वागत है। कुछ ही दिनों पश्चात श्रावण मास प्रारंभ होने वाला है और यह श्रावण मास भगवान शंकर को अत्यधिक प्रिय है। श्रावण मास में जो नित्य प्रति भगवान शंकर की उपासना करता है उसको सर्वार्थ फल की प्राप्ति होती है। भगवान शंकर मनोवांछित फल को देने वाले हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। और इतने कृपालु हैं, देवों में महादेव हैं और बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले हैं। विशेष कोई सामग्री की मांग भी नहीं करते। आपके पास जो सुलभ है, जो भी सामग्री सुलभ है, आप वही चढ़ा दीजिए। भगवान कहते हैं कि पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। जो आपके पास सुलभ है, पत्र, पुष्प, फल, तोय, जल, आप मुझे समर्पित कर दो, लेकिन भाव से करो, प्रेम से करो, श्रद्धा से करो और विश्वास से करो। तो श्रावण मास चौदह जुलाई से प्रारंभ होने वाला है। दिन रहेगा बृहस्पतिवार। श्रावण समाप्त कब है? बारह अगस्त को श्रावण समाप्त हो रहा है। जो दिन पड़ रहा है शुक्रवार। तो रक्षाबंधन के दिन भी इसकी पूर्णाहुति कर सकते हैं, उसे अगले दिन भी कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन भी श्रावण पूर्णिमा है। अब मैं कुछ विशेष नियम बताऊंगा आपको श्रावण मास में किस प्रकार दिनचर्या का पालन करना है। सबसे पहले भगवान शंकर के मंदिर में जाकर के उनका ध्यान कर लीजिए। ध्यान करके चार बार अर्घ प्रदान करिए। पाद्योपाद्यम समर्पयामि, हस्तयोर अर्घ्यम समर्पयामि, मुखे आचमनीयम समर्पयामि, सर्वांगे स्नानम जलम समर्पयामि।
यह मंत्र उच्चारण करें और भगवान शंकर को अर्पण कर दें, स्नान करा दें। स्नान कराने के बाद जो आपके पास पंचामृत है, पंचामृत से स्नान कराइए। ओम पंचनद्यः सरस्वती, ये वेद में मंत्र है। मंत्र आए न आए लेकिन भाव होना चाहिए, मैं भगवान शंकर को पंचामृत से स्नान करा रहा हूँ। तो आप पंचामृत से स्नान करा दीजिए। पंचामृत से स्नान कराने के बाद फिर आप शुद्ध जल से स्नान करा दीजिए। फिर भगवान शंकर साफ कर दीजिए। उसके बाद फिर आप वस्त्र उपवस्त्र, वस्त्र में जो भी आपके पास मोली आपने रखे हैं, लाल जो सूता है उसको रोली मोली कहते हैं, तो उस मोली को अर्पण कर दीजिए। फिर भगवान शंकर को तिलक लगा दीजिए। तिलक के बाद अक्षत अर्पण कर, कर दीजिए। अक्षत अक्षत के बाद फिर दुर्व अर्पण कर दीजिए। दुर्व घास, दुर्व चढ़ाने से वंश की वृद्धि होती है और वह वंश अटूट रहता है, कभी वंश का क्षय नहीं होता। भगवान शंकर को बिल्वपत्र अत्यधिक प्रिय है और बिल्वपत्र चढ़ाते समय उल्टा चढ़ाएं, सीधी बिल्वपत्र नहीं चढ़ता। भगवान शंकर को उल्टा बिल्वपत्र चढ़ाते हैं और बिल्वपत्र में जो टहनी होती है उस टहनी को नहीं चढ़ाना चाहिए, उसको तोड़ करके चढ़ाना चाहिए। और बिल्वपत्र में राम लिखें अथवा ओम लिखें या राम लिखें, और क्या चीज़ से लिखें तो चंदन से लिखें, रोली से लिखें तो बहुत, या केसर से लिखें, बहुत उत्तम रहेगा। ओम त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुतम त्रिजन्म पापशंकासम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। ये मंत्र उच्चारण करके आप बिल्वपत्र चढ़ा सकते हैं। और वैदिक मंत्र भी है, वेद में भी मंत्र है बिल्वपत्र चढ़ाने का। ओम नमो विल्मिने चकवचिने च नमो वर्मिणे चकवचिने च नमः, ये मंत्र है। इस मंत्र के द्वारा भी आप बिल्वपत्र अर्पण कर सकते हैं। उसके बाद भगवान शंकर को धतूर भी बहुत प्रिय है और धतूर जो चढ़ाता है वंश की वृद्धि होती है। भांग भी बहुत प्रिय है। भांग जो चढ़ाता है भगवान शंकर मनवांछित फल देते हैं। भांग चढ़ाने से भगवान शंकर बहुत प्रसन्न होते हैं। और शीघ्र उसकी मनोकामना को पूर्ण कर देते हैं। फिर सुगंधित द्रव्य जो भी तेल है, सुगंधित इत्र है, उसको अर्पण करें। फिर आप नैवेद्य अर्पण करें। नैवेद्य में जो भी आपके पास सुलभ है प्रसाद, उसके बाद भगवान शंकर को फल अर्पण करें। उसके बाद तांबुल चढ़ाएं। तांबुल पान, सुपारी, लौंग, इलायची से तांबुल निर्माण होता है, उस तांबुल को चढ़ाएं। उसके बाद दक्षिणा अर्पण करें। दक्षिणा भी होनी चाहिए। दक्षिणा अर्पण करने के बाद सुंदर अपने हाथ में पुष्प ले लीजिए। उसके बाद भगवान शंकर की प्रार्थना करें, हे प्रभु आप मुझ पर प्रसन्न होइए और मेरी जो कामना है उस कामना को शीघ्र पूर्ण करिए। मैं निवेदन कर रहा हूँ, या आप स्त्री हैं तो कर रही हूँ, ये सुमन, ये पुष्प मैं आपके चरणों में अर्पण कर रहा हूँ। ये भाव, इस प्रकार का भाव व्यक्त करते हुए आप भगवान शंकर के चरणों में वह पुष्प अर्पण कर लीजिए। उसके बाद आप बैठ करके जप कर सकते हैं। फिर जप करने के बाद अंत में उसकी पूर्णाहुति होनी चाहिए। जप का जो फल है पूर्णाहुति पश्चात ही मिलता है और पूर्णाहुति आप 11 अथवा 12 अगस्त को कर सकते हैं। जितना जप करेंगे, ध्यान रखिएगा, जितना जप करेंगे उसका दशांश हवन होना चाहिए और दशांश हवन करेंगे तभी उसका पूर्णतः फल आपको प्राप्त होता है। यह विधान है।
तस्मै वकाराय नमः।